प्रवेश कर जाएंगे उत्तरा फालगुनी नक्षत्र के नक्षत्र स्वामी सूरेदेव हैं आज के जन में जातक सुन्दर, बुद्धिमान, व्यापारिक बुद्धी वाले, सही निरने ले देने वाले पूर्वा भास की छमता से युक्त, अध्यन सील, गडित साहित एवं भासा आदि में विशेश रूची रखने वाले मगर आलोचनात्मा प्रवृत्ति वाले और कुशागर बुद्धी के स्वामी होते हैं अपने पुरसाथ से धन उपारिजन करने में सफल भी होते हैं इन्हें सामाजिक प्रतिष्ठा और ख्याती अच्छी मिलती हैं यदि सहयोगी लगन रहा सूर्य और बुद्ध की स्थिति अनकूल रही तो पून सफल होंगे चंद्रमा आज कन्या राशी में ही चलते रहेंगे जिसके राशी स्वामी बुद्ध देव हैं मेश राशी वाले जातकों के मन में कई तरह के विचार चलते रहेंगे मन को किसी एक विशे पर एकागर करने में दिक्कत होगी पारिवारिक सुख संतुष्टी में कमी महसूस करेंगे मा के स्वास्त के प्रती चिंता बनी रहेंगी चंद्रमा आपकी राशी से छठ में बैठे हैं काम रुक रुपकर होंगे और संतुष्टी और उत्साह की कमी का संकेत भी मिलता है नवीन का रियोजनाव के लिए आज का दिन उचित नहीं होगा हाला कि आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा संतान संबंधी मामलों में अनुकूलता मिलेगी अधेन अध्यापन में सहयोग बना रहेगा और प्रतियोगी भावना विक्सित होगी ब्रिश राशिवाले जातकों के बौधिक छमता और सारीरिक उर्जया में विकास होगा बुधी चातूर्य से अपने ब्यावसाई गतविधियों में सफल रहेंगे और आर्थिक लाव मन मुताबिक मिलता जाएगा अधूरे और रुके हुए कार इस संपन्न होंगे संतान संबंधी अनुकूलता और सिक्षा प्रतियोगता में सफलता संभावित है पारिवारिक उद्देश्यों की पूर्टी होगी और खुशनुमा महावल बना रहेगा नीजी निवेस और वरवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनुकूल रहेगा साथ है स्वास संबंधी सावधानिया और अपने खर्चों को नियंतित करने की कोशिश करनी चाहिए मित्वंग राशी वाले जातकों की सकारात्मक कारी उर्जा बनी रहेगी और रचनात्मक प्रयास सार्थक होंगे मगर आर्थिक मामलों में ठोस और महत्पूर निर्ने सोच समझ कर सावधानी से लेने चाहिए हाला कि ब्यावसाईक योजिनाओं के कई आउसर सामने आएंगे नई कारी उर्जनाओं के लिए भागी दारी लावधायक रहेगी शिक्षा प्रद्योगिता में सफलता हासील होगी बच्चों से संबंधित सुखत समाचार मिल सकता है सासन सब्दा वाधिकारियों का सहयोग बना रहेगा आपके आध्यात में कूर्जा अस्तर में बृध्धियोगी नीजी निवेश और वयवाहिक मामलों के लिए समय अनकूल रहेगा करक राशी वाले जातकों पर ही कालसर प्योग लगा हुआ है जो कि आपकी शारिरिक और मानसिक अस्तर पर आपको प्रभावित कर सकता है व्यावसाई के लेंदेन में भी सावधानी रखें और नीजी संबंधों के प्रति सावधानी अपेक्षित है हाला कि कारेच्छेत के प्रति विश्तार और विकास का संकेत मिलता है संबंधित मामलों में आ रही अर्चने खत्म होंगी काम की अधिक्ता के साथ साथ उर्जा अस्तर भी बड़ा रहेगा रचनात्मों कुरिया सार्थक होंगे आर्थिक लाव बना रहेगा सिख्षा प्रत्योगता में सफलता मिलेगी मगर संतान पर्ख से चिंता संबावित है मीजी निवेस के लिए आज का दिन अनकूर रहेगा मगर स्वास्त के साथ ही साथ अपने कारेच्षे से संबंधित सावधानी बनाए रखे सिंगर आशिवाले जात्कों को धन संबंधि मामलों में सहयोग मिलेगा और आर्थिक लाव के नए मारिक प्रसस्त होंगे उत्साह और कारेच्षमता में व्रिद्धी होगी कारेच्षेत का प्रबंधन उचित धंग से होता रहेगा नई कार्योजनाओं के प्रति आपकी सक्रिय सोच जारी रहेगी मित्रों से सहयोग वा आर्थिक लाव बना रहेगा बच्चों और पारिवारिक मामलों में सुख और संतुष्टी मिलती रहेगी विद्यातियों के लिए आज मेहनत वाला दिन है मगर कुछ मामलों में रुकावट और नावस्यक धन खर्च सरकारी अभियोग दोसारोपण वा अभिवाल इत्यादी का संकेत भी मिलता है सावधानी अपेक्षित है कर्ण्याराशी वाले जातक उर्जावान महसूस करेंगे और रचनात्मक सक्रियता बनी रहेगी ब्यावसाइक योजनाओं में साजहदारी सफलता दिलाएगी मित्रों और सहयोगियों से भी लाव संभावित है कार्चेत्र में अस्थायित विकास होगा बड़े निवेश के लिए आज का दिन अनकूल है किसी समारोव में जाने का मौका मिलेगा सिक्षा प्रतियोगिता में मेहनत करनी पड़ेगी वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा नेजी सम्मन प्रगाड होंगे और स्वास सम्मन दियावर्शक सावधानी बनाए रखें मगर आर्थिक निवेश और ग्यावकारिक लेन देन में भी सावधानी अप्यक्षित है तुला रासी वाले जातकों के आर्थिक मामलों में ब्याय की स्थिती, अंचाही यात्रा और अपने घर्ग रियस्ति पर खर्च की स्थिती बनी रहेगी और यदा कदाम मन में नकारात्मक विचारों का उतार चड़ाव संभावित है मगर सासर सताव अधिकारियों का सहयोग बना रहेगा आर्थिक लाव मेहनत के अनुसार मिलता जाएगा मगर ब्याय भी संभावित है साथी साथ व्यावसाई की वजनाव में अनावशक विवाद या रुकावट की संभावना भी बनती है पर इस हितियों के अनुसार माहौल को सुल्जाने की कोशिस करनी चाहिए संतानव और सिक्षा प्रत्योगिता में अनुकूलता बनी रहेगी और नीजी निवेश के लिए आज का दिन अनुकूल रहेगा ब्रिश्चिक राशी वाले जात्कों की आय संभंधी संसाधनों की बृद्धी होगी और कारे छेदर के उत्थान की प्रवरित्ती बनी रहेगी अपने आपने वुर्जाबान महसूस करेंगे और आध्यातनिक प्रेरणा का योगदान मिलेगा पारिवारिक दायत की पूर्ती होगी खान पान और जीवन अस्तर में सुधार और घर परिवार के विकास पर ध्यान ना करसित होगा ब्यावसाई की योजनाव की निरंतर्ता बनी रहेगी आर्थिक लाव सामाने रहेगा अध्यान अध्यापन में सहीयोग मिलता रहेगा बच्चों के मामलों में ब्याय की स्थिती अभी बनी रहेगी साथी साथ काल सर्प योग आपके भाग भाव में से लगा हुआ है अतह बनते हुए कामों में अचानक रुकावट, स्वास सम्बंधि परेशानिया और आर्थिक नुकसान भी सम्भावित है सम्बंधित मामलों में सावधानी बनाए रखे धनुराशी वाले जातकों के कारेश्षेत को सुचारू ढंक से चलाने की प्रवीत्ती बनी रहेगी वह नई कारी योजनाओं के बिश्तार में सहयोग मिलेगा मगर कुछ कामों में रुकावट और स्वास के प्रती चिंता का संकेत मिलता है वहन सावधानी से चलाएं ब्यावसाईग योजनाओं की जटिलता आप अपने बुद्धिक औरसल और मेहनत के बल पर सुल जाने में सफल रहेगे साजेदारी सफल रहेगी भावनात्मक उत्तेजना कायम रहेगी फिर भी प्रतिकूल माहौल को अपने अनुसार करते जाएंगे सहीयोगियों से वाद विवाद संभावित है आय सम्मंधी मामलों में सहीयोग जारी रहेगा अध्यान अध्यापन में सफलता मिलेगी और परियास तार्टक होंगे मकर रासि के जात्कों के उर्जास्तर और आत्मिश्वास में दिद्धी होगी आपका मन धर्म छेत्र के प्रतिजादा केंदित रहेगा धार्मिक भावना बलवती होगी कारेशित की जिम्मेदारियां पूरी होगी आर्थिक लाग सामान रहेगा नई योजनाव में निवेस और साजेदारी के कामों में रुकावट संभावित है संभावित मामलों में उचित दिशा निर्देश मिलता रहेगा नीजी सुख में कमी, स्वास संबंधी जटिलताएं घर ग्रिहस्ती में अनावस्षक वाद विवाद और भ्रम की इस्थिती पैदा हो सकती है अनकूल माहल और सामंजस बना कर रहना चाहिए हाला कि वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा बिद्याधियों के लिए अध्यापन में मेहनत करनी पड़ेगी और देव दर्शन के योग बनते हैं कुमबरासिके जातकों के लिए आर्थिक उन्नती का दोर जारी है नई कारियों जनाएं लावदाई होंगी अध्यापन में सफलता संभावित है प्रयास जारी रखे और नकारात्मक विचारों वाले ब्रक्तियों से दूरी बनातर रखे मीन रासिवाले जातकों के लिए आज का दिन अन्कूल रहेगा कारी और जनाव में चल रही रुकावटें दूर होंगी और सरकारी कामकाज पूरे होंगे आर्थिक लाव के लिए सहयोग बना हुआ है नीजी निवेस के लिए आज का दिन अन्कूल रहेगा पारिवारिक सदस्यों की सलाह पर अमल करें लाफ मिलेगा साथे इस्वाध समंधे मामलों में सावधानी रखनी चाहिए साजेदारी के मामले आज के लिए अनकूल रहेंगे नीजी सम्मंद प्रगाड होंगे सिक्षा प्रत्योगिता में प्रयास जारी रखें संतान संबंधी चिंता में कमी आएगी और वयवाही प्रयास पलिभूत होंगे आपकी राशी से पाच्वे घर में कालसर प्योग लगा हुआ है जिससे समय समय पर उच्छा हींता, काम करने की प्रवृत्ती में कमी राज की अभियोग, दोशारोपण और पेट संबंधी जटिलताएं भी संभावित है आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलेंगे, ओम नमाशिवाए